आज हम इशारात की सूरत में अपने दिन की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए चंद मशवरों पर गुफ्तगू करेंगे। ये वीडियो मशीनी आवाज़ से तैयार की गई है। अपने दिन की कारकर्दगी कैसे बेहतर बनाएं, इस सिलसिले में चंद मशवरे ये हैं। मुस्तकिल रोज़ाना का मामूल। मुस्तकिल रोज़ाना का मामूल बनाएं ताकि ढांचा और पेश बीनी पैदा हो। इस सिलसिला में एक शेड्यूल बना लें जिसमें घंटे और दो घंटे की मियाद के टाइम ब्लॉक्स हों और आप उसके मुताबिक काम करने की कोशिश करें। तरजीहात की फ़हरिस्त। जैसे ही आप अपना दिन शुरू करें, अपने कामों की फ़हरिस्त बनाने के बाद उनकी तरजीहात मुकर्रर करें। जो काम तफवीज़ करने हैं वो तफवीज़ कर दें और जो काम आपको ख़ुद करने हैं उन्हें आप ख़ुद करने की कोशिश करें। उन कामों की फ़हरिस्त बनाएं जिनको फौरी तवज्जो की ज़रूरत है। उनके वक्त का जायज़ा लें और अपने दिन को उसके मुताबिक प्लान करें। मुअस्सर वक्त। उन औक़ात की निशानदेही करें जब आप सबसे ज़्यादा मुअस्सर होते हैं और मुश्किल कामों का शेड्यूल उन वक्तों के लिए बनाएं। इसे आम ज़बान में प्राइम टाइम कहते हैं, जिसमें आपकी कारकर्दगी उरूज पर होती है। हकीकी डेडलाइंस। अपने कामों के लिए काबिल हुसूल डेडलाइंस मुकर्रर करें और उन पर अमल करने की भरपूर कोशिश करें, यानी एक काम में कितना वक्त लगे लगा और वो काम कब ख़त्म करना है। रुकावटों का तजज़िया। वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपके काम में खलल डालती हैं और उन रुकावटों को कम करने या ख़त्म करने के तरीके तलाश करें। गैर अहम कामों को मुअख्खर करें, अहम कामों पर तवज्जो दें और कम अहम सरगर्मियों पर वक्त ज़ाया करने से बचने की कोशिश करें। अब आइए हम आपको चंद स्लाइड्स के ज़रिए वजाहत करते हैं। इस स्लाइड में बताए हुए चार्ट के मुताबिक रोज़ाना की फ़हरिस्त बनाएं। इस फ़हरिस्त में अंग्रेज़ी के ए, बी और सी दिए गए हैं। जो काम पहली तरजीह के हैं उनके आगे ए के तहत निशान लगाएं, फिर दूसरी और तीसरी तरजीह के काम करें। इसके बाद अपने दिन के औकात के ब्लॉक्स बना लें और निशान लगा लें कि कौन से काम कब करना है। इन निशानात के साथ उन अफराद के नामों के मुखफ़्फ़ भी लिख लें जिन्हें अपने ये काम तफवीज़ किया है। शाम के वक्त जायज़ा लें, इसे अपना मामूल बनाने की कोशिश करें। ये चार्ट आपकी मदद करेगा कि आप अपने मामूलात को अपने औकात के साथ कैसे मुंसलिक करेंगे। जैसे अपने दिन के ग्यारह ब्लॉक्स बना लिए। कोई ब्लॉक एक घंटा का और आम तौर से ब्लॉक दो घंटे के हैं। नींद का ब्लॉक छः घंटे का है। इबादत के लिए एक रंग दिया गया है। इल्मी और तख्लीकी कामों के लिए अलग रंग दिया गया है। कारोबारी मामलात और माश के लिए सुबह नौ से शाम छः बजे तक के पाँच ब्लॉक बनाए गए हैं। ख़ानदान के अफराद से बातचीत के लिए एक रंग मुकर्रर किया गया है। इसके अलावा हर हफ्ते की कारकर्दगी के लिए रिमार्क्स और आइंदा करने के लिए नोटिस दिए गए हैं। ये तरजीहात मुतय्यन करने का चौकोर है। अपनी फ़हरिस्त के लिए ये चार कॉलम भी बना सकते हैं। सुर्ख रंग इस बात की रहनुमा करता है कि ये काम फौरी तौर पर करने हैं। सब्ज़ रंग इस बात की रहनुमा करता है कि उसे सुकून और फोकस और चौकस रहते हुए करना है। नीला रंग इस बात की रहनुमा करता है कि ये वो काम है जो अफराद को तफवीज़ किए जा सकते हैं। और पीला रंग इस बात की रहनुमा करता है कि उसे खुद न किया जाए बल्कि कुछ रकम खर्च करके के करवा लिया जाए।
अब हम काम और वक्त की निस्बत के हवाले से चंद बातें बताते हैं। इस उसूल को याद रखें कि काम मुहैया वक्त के मुताबिक फैलता है। इम्तिहान के तीन घंटों में हम बीस सफ़े लिख लेते हैं, इसलिए कि हम पर दबाव है कि ये काम इस मुद्दत में ख़त्म करना है। कोशिश करें कि आपके काम वक्त की मिकदार और इसे ख़त्म करने के वक्त के साथ वाबस्ता हों। इस बात का ख्याल रखें कि एक हदीस के मुताबिक सेहत और फुर्सत औकात वो दो नेमतें हैं जिनसे लोग उनके हक़ के मुताबिक फ़ायदा नहीं उठाते। सेहत काम करने की तवानाई पैदा करती है, जबकि फुर्सत सोचने की कुव्वत फराहम करती है। ये दोनों चीज़ें मिलकर हम में कुव्वत अमल पैदा करती हैं। अपने दिन के आगाज़ में अपने मामूल के अज़कार, दुआओं और फहरिस्त बनाने के बाद दुआ करें कि ए अल्लाह, अब हमारे आज के दिन के पहले हिस्से को हमारे कामों की दुरुस्ती, दरमियानी हिस्से को बहबूदी और आखिरी हिस्से को कामरानी बना दें। अपनी दुनिया के ज़रिए अपनी आखिरत बनाने की कोशिश करें।